Hello friends, amit k solution channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक थोड़ा सा अलग है। आज हम बात करने वाले हैं termite treatment के बारे में। तो आज हम टॉपिक पे कवर करेंगे कि टर्माइट की treatment कैसे की जाती है, कौन-कौन से Chemical बेस्ट हैं termite treatment के लिए और क्या कुछ सावधानियाँ जो termite treatment को करते वक्त प्रिकॉशन के तौर पर लेनी होती हैं। तो इन सारे टॉपिक को आज हम कवर करेंगे, देखेंगे साइट पे जाकर कैसे हम टर्माइट का treatment करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आज आपको video में मिलेंगी, तो video के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, टर्माइट का treatment जो है वो दो तरीके से किया जाता है। पहला हो गया प्री कंस्ट्रक्शन और दूसरा पोस्ट कंस्ट्रक्शन, जिसमें आज हम बात करेंगे सेकंड मेथड के बारे में, जिसमें ड्रिलिंग के मेथड से Chemical को इंजेक्ट किया जाता है। तो मैं सीधे आपको साइट पे ले चलता हूं और वहां पे दिखाता हूं कैसे इसका पूरा प्रोसेस है।
तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं घर की कंडीशन, चारों तरफ आपको दीमक ही दीमक दिखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि इनकी जो रानियाँ होती हैं वो एक दिन में 30 से 35 हज़ार तक अंडे देती हैं और इनकी जो एज होती है वो 20 से 25 साल तक होती है। अगर घर में दोस्तों दीमक एक बार एंट्री कर गया तो वो धीरे-धीरे अपनी कॉलोनियाँ बना लेती है, जिनमें उनके सोल्जर होते हैं, वर्कर होते हैं, राजा रानियाँ होती हैं। तो उसके बाद ये धीरे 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 करके आपके जो फर्नीचर हैं, महंगे महंगे वुड के आइटम हैं या फिर किचन के कैबिनेट हैं, उनको ख़राब करने लगते हैं और उनमें काफ़ी सारा पैसा आपका बर्बाद। दोस्तों, घरों के जो दीवार हैं, अगर उनमें डैम्पनेस है, बहुत ज़्यादा सीलन है, जिसकी वजह से ये पनपने लगते हैं, इनको पानी मिल जाता है और लकड़ी में जो सेलुलोज होता है वही ये खाते हैं, जिसकी वजह से ये धीरे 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 करके सारा आपका फर्नीचर ख़राब कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, इनका जो रूट होता है वो नीचे से ही ऊपर की तरफ जाता है। ठीक है, तो हम लोग नीचे के फर्श में स्कॉटिंग में इसका treatment करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं जो दरवाज़ा है लकड़ी का, वो पूरी तरह से दीमक ने खा के ख़त्म कर चुका है। ये देखिए, पूरा गड्ढा कर दिया है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें चूहे का घर भी बन गया है। तो चलिए अब treatment को स्टार्ट करते हैं। treatment स्टार्ट करने से पहले मैं Chemical के बारे में आपको बताना चाहूँगा। दोस्तों, मार्केट में दो तरह के Chemical अवेलेबल हैं, एक तो रिपेलेंट होते हैं और एक Non-repellent chemical होते हैं। ठीक है दोस्तों, रिपेलेंट वाले Chemical डायरेक्ट दीमक को मार तो देते हैं, बट उनकी जो कॉलोनियाँ होती हैं वो जल्दी ख़त्म नहीं होती हैं, फिर से वो दोबारा पनप जाते हैं। तो दोस्तों, जो आज हम Chemical यूज़ करने वाले हैं ये है इमिडाक्लोप्रिड। ये बेयर कंपनी बनाती है Premise के नाम से। इसमें 30.5 एस सी फॉर्मुलेशन में आता है दोस्तों ये। ठीक है, आप चाहें तो पैक्सटोन कंपनी का भी ले सकते हैं, जो कि एफ एम सी कंपनी बनाती है, वो भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है दोस्तों termite treatment के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब termite treatment का फर्स्ट प्रोसेस जो है वो आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, फर्स्ट प्रोसेस में ड्रिलिंग का काम होता है। इसमें फर्श के जस्ट ऊपर जो स्कॉटिंग बनी होती है उसमें 45 डिग्री के एंगल पर होल करते हैं, जिससे कि इसमें जो Chemical इंजेक्ट हो वो बाहर की तरफ ना आए और पूरा अच्छे से barrier तैयार हो। ठीक है दोस्तों, और होल कम से कम एक से सवा फीट के दूरी पर होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ज़्यादा दूरी नहीं करनी चाहिए, जिससे कि आपका जो barrier है वो अच्छा बन सके। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, घर के जो चौखट होती है उसके और दीवार के बीच जो जगह होती है उसको होल करते हैं ताकि उसमें अच्छे से केमिकल अप्लाई हो जाए और जो लकड़ी का आपका दरवाज़ा है वो सुरक्षित हो जाए पूरी तरह से। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों, इस दरवाजे में भी आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ दीमक लग चुकी है पूरी तरह से। इस प्रोसेस को घर के दरवाजे खिड़कियों पर करना होता है। तो अब ड्रिलिंग का काम कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं एक एक फीट की दूरी पर सारे होल्स हो चुके हैं। आप सेकंड प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं जिसमें हम केमिकल को अप्लाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, मार्केट में काफ़ी सारे केमिकल अवेलेबल हैं termite treatment को करने के लिए, जैसे कि टर्मिनेटर हो गया, लीथल, एल्ड्रिन, बट ये दोस्तों बहुत ज़्यादा स्मेल करते हैं, सस्ते तो होते हैं बट दोस्तों काम के नहीं होते। ये दोस्तों केमिकल जो है वो odorless केमिकल है और ये डोमिनो इफेक्ट पे काम करता है। ये पाँच से दस दिन में धीरे-धीरे सारे कॉलोनी को इन्फेक्ट करता है और धीरे-धीरे सभी को ख़त्म कर देता है पूरा जड़ से। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों, सेकेंड प्रोसेस में हम पेस्टिसाइड को होल्स में स्प्रेयर पंप की मदद से इंजेक्ट करते हैं और इसको कम से कम दो से तीन बार अप्लाई करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अच्छे से, ताकि होल में ये चला जाए केमिकल और एक अच्छा बैरियर तैयार हो। दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं जो टेक्नीशियन हैं वो हाथों में ग्लव्स, फेस मास्क और गॉगल्स पहने हुए हैं, तो ये सेफ्टी मेजर ज़रूर आप भी ध्यान रखें। दोस्तों, थर्ड प्रोसेस में वाइट सीमेंट में केमिकल को अच्छे से मिक्स किया जाता है। उसके बाद जो होल्स हुए हैं उनमें अच्छे से इसको फिल किया जाता है। चलिए मैं आपको आगे दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, ये लास्ट प्रोसेस है, इसमें वाइट सीमेंट को इसके अंदर अच्छे से होल में फिल करना होता है। ठीक है, ध्यान रखना पड़ता है कि कोई भी होल्स छूटे ना, और उसको सूखने के बाद इस पर कपड़ा अप्लाई कर देते हैं ताकि थोड़ा सा फिनिशिंग आ जाए और पता ही ना चले कि यहाँ पर कोई वर्क हुआ था। और हाँ दोस्तों, अगर घर में बच्चे हैं, पेट्स हैं, उनको कम से कम चार से पाँच घंटे treatment वाली जगह से दूर रखें। ठीक है फ्रेंड्स।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपके कोई सवाल हो तो उसका मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप termite treatment कराना चाहते हैं तो किसी professional की मदद से आप termite treatment कराएं जिनके पास लाइसेंस हो गवर्नमेंट का। ठीक है दोस्तों, और बाकी आप अगर चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को subscribe kijiyega, क्योंकि मैं ऐसे ही होम केयर और कार केयर से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।